C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय बारह। अनुपात और समानुपात। पृष्ठ दो सौ उनहत्तर। अब तक जिस तरह की समस्याओं को हल करना हमने सीखा, उन्हें देखें। उदाहरण एक। एक आयताकार मैदान की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 50 मीटर और 15 मीटर है। मैदान की लंबाई का चौड़ाई से अनुपात ज्ञात कीजिए। हल। आयताकार मैदान की लंबाई बराबर 50 मीटर, आयताकार मैदान की चौड़ाई बराबर 15 मीटर। लंबाई का चौड़ाई से अनुपात बराबर 50 अनुपात 15। अनुपात इस प्रकार लिखा जा सकता है, पचास बटा पंद्रह बराबर पचास भाग पाँच बटा पंद्रह भाग पाँच बराबर दस बटा तीन बराबर दस अनुपात तीन। अतः अनुपात होगा दस अनुपात तीन। उदाहरण दो, नब्बे सेंटीमीटर और डेढ़ मीटर का अनुपात ज्ञात कीजिए। हल, दोनों राशियां एक ही इकाई में नहीं हैं, अतः उन्हें समान इकाई में बदलने पर डेढ़ मीटर बराबर डेढ़ गुना सौ सेंटीमीटर बराबर डेढ़ सौ सेंटीमीटर। अतः वांछित अनुपात है नब्बे अनुपात एक सौ पचास बराबर नब्बे बटा एक सौ पचास बराबर नब्बे भाग तीस बटा एक सौ पचास भाग तीस बराबर तीन बटा पाँच। अतः वांछित अनुपात है तीन अनुपात पाँच। उदाहरण तीन, एक दफ्तर में पैंतालीस लोग काम करते हैं, जहां महिलाओं की संख्या पच्चीस है और शेष पुरुष हैं। निम्न में अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, महिलाओं की संख्या का पुरुषों की संख्या से। बी, पुरुषों की संख्या का महिलाओं की संख्या से। हल, महिलाओं की संख्या बराबर पच्चीस, कर्मियों की कुल संख्या बराबर पैंतालीस, पुरुषों की संख्या बराबर पैंतालीस घटा पच्चीस बराबर बीस। अतः महिलाओं की संख्या का पुरुषों की संख्या के साथ अनुपात बराबर पच्चीस अनुपात बीस बराबर पाँच अनुपात चार।
और पुरुषों की संख्या का महिलाओं की संख्या के साथ अनुपात बराबर बीस अनुपात पच्चीस बराबर चार अनुपात पाँच। ध्यान दें कि पाँच अनुपात चार और चार अनुपात पाँच में अंतर है। उदाहरण चार, छह अनुपात चार के दो तुल्य अनुपात लिखिए। हल, अनुपात छह अनुपात चार बराबर छह बटा चार बराबर छह गुणा दो बटा चार गुणा दो बराबर बारह बटा आठ। पृष्ठ दो सौ सत्तर। अतः बारह अनुपात आठ और छह अनुपात चार तुल्य अनुपात हैं। इसी प्रकार छह अनुपात चार बराबर छह बटा चार बराबर छह भाग दो बटा चार भाग दो बराबर तीन बटा दो। तीन अनुपात दो एक अन्य तुल्य अनुपात है। इसी प्रकार हम किसी भी अनुपात का तुल्य अनुपात अंश और हर में एक समान संख्या से गुणा या भाग द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। छह अनुपात चार के दो और तुल्य अनुपात ज्ञात कीजिए। उदाहरण पाँच, रिक्त स्थानों को भरिए। चौदह बटा इक्कीस बराबर डैश बटा तीन बराबर छह बटा डैश। हल, पहला रिक्त स्थान भरने के लिए हम 21 बराबर तीन गुणा सात तथ्य का प्रयोग करेंगे, अर्थात 21 को सात से भाग देने पर तीन प्राप्त होता है। यह दर्शाता है कि दूसरे अनुपात का रिक्त स्थान प्राप्त करने के लिए चौदह को सात से भाग करना पड़ेगा। भाग करने पर चौदह भाग सात बराबर दो, अतः दूसरा अनुपात दो बटा तीन है। इसी तरह तीसरे अनुपात के लिए दूसरे अनुपात की दोनों राशियों को तीन से गुणा करना पड़ेगा। क्यों? अतः तीसरा अनुपात छह बटा नौ है। इस प्रकार चौदह बटा इक्कीस बराबर दो बटा तीन बराबर छह बटा नौ, ये सभी तुल्य अनुपात हैं। उदाहरण छह, मैरी के घर से स्कूल की दूरी का जॉन के घर से स्कूल की दूरी का अनुपात दो अनुपात एक है। ए, स्कूल के अधिक निकट कौन रहता है? बी, निम्न सारणी को पूरा कीजिए जो कुछ संभव दूरियाँ दर्शाती हैं जहाँ मैरी और जॉन रह सकते हों।
मैरी के घर से स्कूल की दूरी किलोमीटर में दस डैश चार डैश डैश। जॉन के घर से स्कूल की दूरी किलोमीटर पाँच चार दो तीन एक। सी, यदि मैरी के घर से स्कूल की दूरी का कलाम के घर से स्कूल की दूरी का अनुपात एक अनुपात दो हो तो स्कूल के ज़्यादा निकट कौन रहता है? हल, ए, जॉन स्कूल के ज़्यादा निकट रहता है, क्योंकि अनुपात दो अनुपात एक है। बी, मैरी के घर से स्कूल की दूरी किलोमीटर दस, आठ, चार, छह, दो। कलाम के घर से स्कूल की दूरी किलोमीटर पाँच, चार, दो, तीन, एक। पृष्ठ दो सौ इकहत्तर। सी, क्योंकि अनुपात एक अनुपात दो है, अतः मैरी स्कूल के ज़्यादा निकट रहती है। उदाहरण सात, कृति और किरण के बीच साठ रुपए को एक अनुपात दो में बांटिए। हल, अनुपात के दो हिस्से एक और दो हैं, अतः दोनों हिस्सों का योग बराबर एक जमा दो बराबर तीन। इसका अर्थ है कि यदि तीन रुपए हैं तो कृति को एक रुपया और किरण को दो रुपए मिलेंगे, यानी कि तीन में से कृति को एक हिस्सा और किरण को दो हिस्से मिलेंगे। अतः कृति का हिस्सा बराबर एक बटा तीन गुणा साठ रुपए बराबर बीस रुपए और किरण का हिस्सा बराबर दो बटा तीन गुणा साठ रुपए बराबर चालीस रुपए। प्रश्नावली बारह दशमलव एक। एक एक कक्षा में बीस लड़कियाँ और पंद्रह लड़के हैं। अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, लड़कियों की संख्या का लड़कों की संख्या से। बी, लड़कियों की संख्या का कुल विद्यार्थियों की संख्या से। दो, तीस विद्यार्थियों की कक्षा में छह फुटबॉल, बारह क्रिकेट और बाकी टेनिस पसंद करते हैं। अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, फुटबॉल पसंद करने वालों की संख्या का टेनिस पसंद करने वालों की संख्या से। बी, क्रिकेट प्रेमियों का कुल विद्यार्थियों की संख्या से। तीन, आकृति के हिसाब से अनुपात निकालिए। यहाँ एक आयत के अंदर कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। ए, आयत के अंदर के सभी त्रिभुजों की संख्या का वृत्तों की संख्या से। बी, आयत के अंदर के सभी वर्गों की संख्या का सभी आकृतियों से। सी, आयत के अंदर के सभी वृत्तों का सभी आकृतियों से।
चार, हामिद और अख्तर ने एक घंटे में क्रमशः नौ किलोमीटर और बारह किलोमीटर की दूरी तय की। हामिद और अख्तर की चालों का अनुपात ज्ञात कीजिए। पाँच, रिक्त स्थानों को भरिए। पंद्रह बटा अट्ठारह बराबर डैश बटा छह बराबर दस बटा डैश बराबर डैश बटा तीस। क्या ये तुल्य अनुपात हैं? छह, निम्न में से प्रत्येक का अनुपात ज्ञात कीजिए। ए इक्यासी का एक सौ आठ से, बी अट्ठानवे का तिरसठ से, पृष्ठ दो सौ बहत्तर, सी तैंतीस किलोमीटर का एक सौ इक्कीस किलोमीटर से, डी तीस मिनट का पैंतालीस मिनट से। सात, निम्न में से प्रत्येक का अनुपात ज्ञात कीजिए। ए तीस मिनट का डेढ़ घंटे, बी चालीस सेंटीमीटर का एक दशमलव पाँच मीटर, सी पचपन पैसे का एक रुपया, डी पाँच सौ मिलीलीटर का दो लीटर। आठ, एक वर्ष में सीमा एक लाख पचास हजार रुपये कमाती है और पचास हजार रुपये की बचत करती है। प्रत्येक का अनुपात ज्ञात कीजिए। ए सीमा द्वारा किया गया व्यय और उसकी बचत का, बी सीमा द्वारा की गई बचत और उसके द्वारा किए गए व्यय का। नौ, एक विद्यालय में तीन हजार तीन सौ विद्यार्थी और एक सौ दो शिक्षक हैं। शिक्षकों की संख्या का विद्यार्थियों की संख्या से अनुपात ज्ञात कीजिए। दस, एक कॉलेज में चार हजार तीन सौ बीस विद्यार्थियों में से दो हजार तीन सौ लड़कियाँ हैं। अनुपात निकालिए। ए लड़कियों की संख्या और कुल विद्यार्थियों की संख्या का, बी लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का, सी लड़कों की संख्या और कुल विद्यार्थियों की संख्या का। ग्यारह, एक विद्यालय के एक हजार आठ सौ विद्यार्थियों में से सात सौ पचास ने बास्केटबॉल, आठ सौ ने क्रिकेट और शेष ने टेबल टेनिस खेलना पसंद किया है। यदि एक छात्र केवल एक खेल चुने तो अनुपात ज्ञात कीजिए। ए बास्केटबॉल खेलने वालों और टेबल टेनिस खेलने वालों का, बी क्रिकेट खेलने वालों और बास्केटबॉल खेलने वालों का, सी बास्केटबॉल खेलने वालों और कुल विद्यार्थियों का।
बारह। एक दर्जन पेन का मूल्य एक सौ अस्सी रुपये है और आठ बॉल पेन का मूल्य छप्पन रुपये है। पेन के मूल्य का बॉल पेन के मूल्य से अनुपात ज्ञात कीजिए। तेरह। कथन पर ध्यान दीजिए। एक हॉल की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात पाँच है। निम्न सारणी को पूरा कीजिए जो कि हॉल की कुछ संभव चौड़ाई व लंबाई दिखाती है। हॉल की चौड़ाई मीटर में दस डैश चालीस। हॉल की लंबाई मीटर में पच्चीस, पचास डैश चौदह। शीला और संगीता के बीच बीस पेनों को तीन अनुपात दो में बांटिए। पंद्रह। एक माता अपनी बेटी श्रेया और भूमिका में छत्तीस रुपए को उनकी आयु के अनुपात में बांटना चाहती है। यदि श्रेया की आयु पंद्रह वर्ष और भूमिका की आयु बारह वर्ष हो तो श्रेया और भूमिका को कितना कितना मिलेगा? सोलह। पिता की वर्तमान आयु बयालीस वर्ष और उसके पुत्र की चौदह वर्ष है। अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, पिता की वर्तमान आयु का और पुत्र की वर्तमान आयु से। बी, पिता की आयु का पुत्र की आयु से जब पुत्र बारह वर्ष का था। सी, दस वर्ष बाद की पिता की आयु का दस वर्ष बाद की पुत्र की आयु से। पृष्ठ दो सौ तिहत्तर। डी, पिता की आयु का पुत्र की आयु से जब पिता तीस वर्ष का था। बारह दशमलव तीन। Samanupat. इस स्थिति पे ध्यान दीजिए। राजू बाज़ार से टमाटर खरीदने जाता है। एक दुकानदार ने कहा कि पाँच किलोग्राम टमाटर का मूल्य चालीस रुपए है। दूसरे दुकानदार ने छह किलोग्राम टमाटर का मूल्य बयालीस रुपए बताया। अब राजू को क्या करना चाहिए? उसे टमाटर पहले दुकानदार से खरीदने चाहिए या दूसरे दुकानदार से? निर्णय लेने में क्या अंतर लेकर तुलना करना सहायता करेगा? नहीं। क्यों नहीं? उसकी सहायता के लिए कोई तरीका सोचिए। अपने मित्रों के साथ विचार विमर्श कीजिए। एक और उदाहरण लेते हैं। भाविका के पास 28 कंचे हैं और विनी के पास 180 फूल हैं। वे दोनों इन्हें आपस में बांटना चाहती हैं। भाविका ने चौदह कंचे विनी को दिए और विनी ने नब्बे फूल भाविका को, लेकिन विनी संतुष्ट नहीं हुई। उसने सोचा कि उसने भाविका को ज़्यादा फूल दिए, जबकि भाविका ने उसे कम कंचे दिए।
आप क्या सोचते हैं, क्या विनी सही है? दोनों समस्या के समाधान के लिए विनी की माता पूजा के पास गए। पूजा ने समझाया कि 28 कंचों में से भाविका ने 14 कंचे विनी को दिए, अतः अनुपात होगा 14 अनुपात 28 बराबर एक अनुपात दो। और 180 फूलों में से 90 फूल विनी ने भाविका को दिए, अतः अनुपात 90 अनुपात 180 बराबर एक अनुपात दो। क्योंकि दोनों अनुपात समान हैं, अतः वितरण सही है। दो सहेलियाँ आशमा और पंखुरी हेयर क्लिप खरीदने बाजार गईं। उन्होंने तीस रुपए में बीस हेयर क्लिप खरीदे। आशमा ने बारह रुपए दिए और पंखुरी ने अठारह रुपए दिए। घर आने पर आशमा ने पंखुरी से दस हेयर क्लिप देने को कहा, लेकिन पंखुरी ने कहा कि जब मैंने ज्यादा रुपए दिए हैं तो मुझे ज्यादा हेयर क्लिप मिलने चाहिए। उनके अनुसार आशमा को आठ और उसे बारह हेयर क्लिप मिलने चाहिए। क्या आप बता सकते हो कि आशमा या पंखुरी में से सही कौन है? क्यों? आशमा द्वारा दिए गए धन और पंखुरी द्वारा दिए गए धन का अनुपात बराबर बारह अनुपात अठारह बराबर दो अनुपात तीन है। आशमा के सुझाव के अनुसार आशमा के हेयर क्लिपों की संख्या और पंखुरी के हेयर क्लिपों की संख्या का अनुपात बराबर दस अनुपात दस बराबर एक अनुपात एक। पंखुरी के सुझाव के अनुसार पृष्ठ दो सौ चौहत्तर। आशमा के हेयर क्लिपों की संख्या और पंखुरी के हेयर क्लिपों की संख्या का अनुपात बराबर आठ अनुपात बारह बराबर दो अनुपात तीन है। आशमा द्वारा किए गए वितरण के अनुसार हेयर क्लिप की संख्या का अनुपात दिए गए धन के अनुपात के समान नहीं है, जो कि होना चाहिए था, जबकि पंखुरी द्वारा किए गए वितरण में दोनों परिस्थितियों में अनुपात समान है। अतः पंखुरी ने सही वितरण किया। एक अनुपात को बांटने का कुछ अर्थ है। निम्न उदाहरणों को लेते हैं। राज ने पंद्रह रुपए में तीन पेन खरीदे और अनु ने पचास रुपए में दस पेन खरीदे। किसके पेन महँगे थे? राज द्वारा खरीदे गए पेन की संख्या और अनु द्वारा खरीदे गए पेन की संख्या का अनुपात है तीन अनुपात दस। उनके मूल्यों का अनुपात है पंद्रह अनुपात पचास बराबर तीन अनुपात दस।
तीन अनुपात दस और पंद्रह अनुपात पचास समान हैं। इस प्रकार दोनों ने समान मूल्य में पेन खरीदे। रहीम ने एक सौ अस्सी रुपये में दो किलोग्राम सेब बेचे और रोशन ने तीन सौ साठ रुपये में चार किलोग्राम। किसने सेब महँगे बेचे? सेब के भारों का अनुपात है दो किलोग्राम अनुपात चार किलोग्राम बराबर एक अनुपात दो। मूल्यों का अनुपात है एक सौ अस्सी रुपये अनुपात तीन सौ साठ रुपये बराबर छह अनुपात बारह बराबर एक अनुपात दो। इस प्रकार सेब के भारों का अनुपात बराबर मूल्यों का अनुपात। क्योंकि दोनों अनुपात समान हैं, अतः हम कह सकते हैं कि ये Samanupat में हैं। वे दोनों समान मूल्यों पर सेब बेच रहे हैं। यदि दो अनुपात एक समान हैं तो वे Samanupat में हैं और इन्हें समान करने के लिए डबल कॉलन या बराबर चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। पहले उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं कि तीन, दस, पंद्रह और पचास Samanupat में हैं, जिसे हम तीन कॉलन दस, डबल कॉलन पंद्रह कॉलन पचास रूप में भी लिख सकते हैं और तीन अनुपात दस बराबर पंद्रह अनुपात पचास पढ़ेंगे। दूसरे उदाहरण में दो, चार, एक सौ अस्सी और तीन सौ साठ Samanupat में हैं, जिसे हम दो कॉलन चार डबल कॉलन एक सौ अस्सी कॉलन तीन सौ साठ लिखेंगे और दो अनुपात चार बराबर एक सौ अस्सी अनुपात तीन सौ साठ पढ़ेंगे। आइए अन्य उदाहरण लें। एक व्यक्ति दो घंटे में 35 किलोमीटर चलता है। क्या इसी चाल से वो चार घंटे में 70 किलोमीटर चल सकता है? दोनों द्वारा चली गई दूरियों का अनुपात है पैंतीस अनुपात सत्तर बराबर एक अनुपात दो। दोनों द्वारा लिए गए समय का अनुपात दो अनुपात चार बराबर एक अनुपात दो। इस प्रकार दोनों अनुपात समान हैं, अर्थात पैंतीस अनुपात सत्तर बराबर दो अनुपात चार। पृष्ठ दो सौ पिछहत्तर।
अतः हम कह सकते हैं कि चारों संख्याएँ 35, 70, 2 और 4 समानुपात में हैं। इस प्रकार हम लिख सकते हैं 35 अनुपात 70 डबल कॉलन दो अनुपात चार और इसे पढ़ सकते हैं पैंतीस अनुपात सत्तर बराबर दो अनुपात चार। अतः वह चार घंटे में सत्तर किलोमीटर उसी चाल से चल सकता है। अब इस उदाहरण को लें। दो किलोग्राम सेब का मूल्य एक सौ अस्सी रुपये है और पाँच किलोग्राम तरबूज का मूल्य पैंतालीस रुपये है। दोनों के वजनों का अनुपात दो अनुपात पाँच है। दोनों के मूल्यों का अनुपात है एक सौ अस्सी अनुपात पैंतालीस बराबर चार अनुपात एक। यहाँ दो अनुपात पाँच और एक सौ अस्सी अनुपात पैंतालीस समान नहीं हैं, अर्थात दो अनुपात पाँच समानुपात नहीं है एक सौ अस्सी अनुपात पैंतालीस के। इस प्रकार चारों राशियाँ दो, पाँच, एक सौ अस्सी और पैंतालीस समानुपात में नहीं हैं। यदि दो अनुपात समान नहीं होते हैं तो वे राशियाँ समानुपात में नहीं होती हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.